हेलो दोस्तो स्वागत इस वीडियो में और आपके चैनल में दोस्तो हम सब लोग रेलवे से आना जाना करते हैं तो ऐसे में हमें रेलवे के बारे में सब कुछ पता नहीं होता जैसे की फॉर्स्ट एसी, सेकेंड एसी और धर्ड एसी में क्या अंतर होता हैं क्या दोस्तो आज हम आपके लिए इस वीडियो में फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड एसी में क्या अंतर होता है यह बताएंगे तो चलो जानते हैं कुछ महत्वपोड़ा बात हैं तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपनी स्टैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया त बलकी तक्रिबन उतनाई होता है यह कोच पूरी तरह से एर कंडिशन होता है आपको इस कोच में 18-24 सिटे मिलेगी आपको यह अच्छी तरह से सर्विस भी मिलते यह आपको सोने के लिए अच्छी तरह से सिटे मिलते यह आपको खाना अच्छा मिलता है कुछ रेनों में प दोस्तो रेलवे का सेकंड एसी कोच भी फुल एर कंडिशन होता है इसमें परदे लगाए होते है और हर विक्ति के लिए रिडिंग लैंब भी होता है इस कोच में 48 से 54 सिटे होती है इसमें भी आपको खाना परोसा जाता है या प्रावेसी के लिए परदे लगाए रहते हैं थर्ड एसी दोस्तो थर्ड एसी में भी एर कंडिशन होता है इस क्लास में ज़्यादातर लोग सफर करते हैं इसमें आपको कोई रिडिंग लैब नहीं मिलेगा इस कोच में 64 स्टे बात्तर सिटे होती है या आपको सुने के लिए भी सिटे होती है इसका किरयाय भी उतना मह परेंगा नहीं होता जितना की फर्स्ट और सेकंड इसी का होता है इस कोच में आपको ज़्यादा सपेस मिलता है और इसका टिक्त प्राइस कम होने के कारण लोग इसे जदा पसंद करते है तो दोस्तो अभी आपको पता चला हो गा कि फर्स्ट सेकंड और थर्ड एसी में आपको कैसे लगा एक कमेंट्स में जरूर बताना और हां जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी करके जाना तब तक के लिए बाइएंड टेक केर